हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Anjali cooking में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम new recipe caramel custard pudding cake. और इसको बनाना बहुत ही आसान है, कम खर्चे में, कम ingredients में और कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है। इसको बनाने में हमें कोई ओवन की ज़रूरत नहीं होती है, इसे हम गैस पर ही बनाएँगे और एकदम सॉफ्ट बनता है, मेहनत भी कम लगता है और एकदम सॉफ्ट बनता है। तो ये देखिए, देख रहे हैं ना कितना स्पंजी और कितना सॉफ्ट बना हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हम कैरेमल पुडिंग केक बनाने की रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने शक्कर ले लिया है। शक्कर हमने लगभग चार चम्मच लिया है बड़े चम्मच से। और शक्कर को हम मेल्ट करेंगे तो इसको हम पैन में अच्छे से फैला देंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे। और इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि हम शक्कर को कैरमलाइज कर रहे हैं तो इसमें हमें पानी नहीं डालना है, बिना पानी के ही इसको कैरमलाइज करना है। और जब तक हमारा शक्कर मेल्ट हो रहा है तब तक हम केक टिन को भी अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो तो केक टिन को हमने ऑयल से ग्रीस कर लिया है, उसे हम, उसमें हमें कोई पेपर नहीं लगाना है। और यहाँ पर देखिए शक्कर भी हमारा धीरे धीरे करके मेल्ट होना शुरू हो गया है और गैस का फ्लेम लो है, इसे हम लो फ्लेम पे ही मेल्ट करेंगे। और ये जो किनारे पे शक्कर है ना उसको हम बीच में कर देंगे और पैन को हम बीच बीच में इसे हिलाते भी रहेंगे कि हमारा जो शक्कर है वो नीचे में जले नहीं। और इसको हम एक दो बार चम्मच से ऐसे मिला देंगे कि जो शक्कर नीचे में जमा हुआ हो वो अच्छे से मिल जाए। और ये देखिए हमारा जो शक्कर का जो कलर है देख रहे ना, बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। तो इसको अब हम केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा लाल हो गया है पर कोई नहीं, लाल होना ही चाहिए, तभी आपका जो कैरेमल पुडिंग केक जो होता है ना वो अच्छा बनता है। तो ये देखिए इसको हमने केक टिन में डालते और डालते से ही ये जम चुका है। तो इसे अभी हम साइड में हटा देंगे। और यहाँ पे हमने लिया है लगभग सात से आठ हमने ब्रेड के स्लाइसेस ले लिया है। तो इसको अब हम क्या करेंगे, कट कर लेंगे। ये नॉर्मली हमने ब्रेड लिया है, आप चाहे तो ब्राउन वाला भी ले सकते हैं, पर यहाँ पे वाइट वाला हमने लिया है मैदे का। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो ये जो ब्रेड के किनारे का जो हिस्सा है ना उसको हम काट कर हटा देंगे, इसे हम नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा जो caramel custard pudding cake जो बनेगा ना वो उसका जो कलर होगा ना थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, इसीलिए साइड का जो किनारे का जो हिस्सा है उसको हम काट कर हटा लेंगे। और ब्रेड को हम ऐसे ही छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे।
ये देखिए, देख रहे हैं ना, ऐसे ही करके हमने सारे ब्रेड को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, पीस लेंगे। पीस कर इसका हमें पाउडर बनाना है, पेस्ट नहीं बनाना है, पाउडर बनाना है। तो इसमें हम कोई पानी दूध नहीं डालेंगे। और हमने यहाँ पे जार लिया है, जार में हम ब्रेड डाल देंगे और इसको हमने पीस लिया है। ये देखिए, देख रहे हैं ना, एकदम महीन पीसा है हमने, यानी कि जैसा महीन पीसना चाहिए ब्रेड को वैसा हमने पीस लिया है। तो ऐसे ही करके हम सारे ब्रेड को पीस लेंगे, उसका हम पाउडर बना लेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दूध लिया है। दूध हमने लगभग आधा लीटर लिया है। तो दूध को हम एक बार उबाल लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है, देख रहे हैं ना। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक कप शक्कर। तो शक्कर हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। तो जितना आप मीठा खाना चाहें उतना आप मीठा बना सकते हैं। तो शक्कर डालने के बाद में दूध में भी हम अच्छे से उबाल आने देंगे। और जब तक दूध में उबाल आ रहा है तब तक हम यहाँ पे एक ज़रूरी काम कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है चार चम्मच कस्टर्ड पाउडर। तो ये हमने लिया है केसर पिस्ता वाला, आप चाहे तो बटर स्कॉच वाला भी ले सकते हैं। तो ये जो दानेदार दिख रहा है ना, ये कोई छिलका नहीं है, ये जो पिस्ता होते हैं ना वही वाला है, टुकड़ा है उसका। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और इसको ठंडे पानी में करना है मिक्स। और ये देखिए फ्रेंड्स, दूध में अच्छे से उबाल आ गया है शक्कर डालने के बाद में, और शक्कर भी हमारा मेल्ट हो गया है। यहाँ पे दूध को हमें जलाना नहीं है, यानी कि दूध को हमें रबड़ी नहीं बनाना है, दूध जितना है उतना ही रहने देंगे। और उसमें हम दो दो चम्मच करके ये कस्टर्ड पाउडर डालेंगे, यानी कि जो घोल के रखा है ना हमने, उसको अब हम डालेंगे दो दो चम्मच करके, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है और इसको अच्छे से मिक्स भी करना है। अगर आप एक साथ में डाल देंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे, और लम्स अगर एक बार पड़ गए ना तो फिर उसको ना फोड़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके डालें और उसको अच्छे से मिक्स करते रहें कि इसमें एक भी लम्स ना पड़े। और ये देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ ब्रेड जो हमने पीस कर रखा था ना, उसी को हम डालेंगे। तो गैस का फ्लेम लो करके ही इसे भी डालना है और थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, इसे लो फ्लेम पे ही मिक्स करेंगे। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक एकदम स्मूथ ना हो जाए, एकदम चिकना ना हो जाए। इसकी क्वांटिटी बस ऐसे ही रहेगी, इसकी जो कंसिस्टेंसी जो है ना वो ऐसे ही ठीक रहेगी, पर इसको हमें थोड़ा सा स्मूथ करना है और एकदम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे कि इसमें कोई लम्स ना रहे। अगर इसमें लम्स रह गया ना तो आप जो बनाएंगे ना कैरेमल कस्टर्ड पुडिंग तो वो ख़राब हो जाएगा, खाने में भी मज़ा नहीं आएगा। तो ये देखिए, देख रहे हैं ना कितना स्मूथ हो गया है और एकदम चिकना भी हो गया है। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको हम डायरेक्ट केक टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे, जिसमें हमने कैरेमल करके रखा है ना, कैरमलाइज करके शक्कर को, उसी में अब हम इसको डाल देंगे बैटर को, और डालकर इसको हम अच्छे से ऊपर से चिकना कर लेंगे।
तो ये देखिए हमने चिकना कर लिया है, हमने स्पैचुला से ही किया है चिकना। और इसको हम चिकना करके दो से तीन बार हम इसको टैप कर देंगे। और साइड में हमने पानी भी रख दिया है उबलने के लिए। इसे हमें कोई ओवन में नहीं बनाना है, ओवन में बनाना रहता तो ओवन तो हर किसी के पास में अवेलेबल नहीं होता है, इसीलिए इसको ओवन में नहीं बनाएंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने ऊपर से इसको कवर कर दिया है एल्युमिनियम फॉइल से और पानी में भी अच्छे से उबाल आ गया है। तो अब हम केक टिन को इसमें रख देंगे पानी के ऊपर और इसे अब हम ढक देंगे। और ये जो देख रहे हैं नहीं आप, छोटा सा एक छेद दिख रहा है, इसको भी हम कोई कागज़ के टुकड़े से बंद कर देंगे, क्योंकि इसमें का जो एयर है ना वो बाहर ना निकले और हमारा जो कैरमल कस्टर्ड पुडिंग जो केक है वो अच्छे से बने। तो इसको हम लगभग मीडियम फ्लेम पे 20 से 25 मिनट पकाएंगे, यानी कि 20 से 25 मिनट तक इसको हम कुक करेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, लगभग हमने इसको आधे घंटे तक कुक किया है और आधे घंटे के बाद में मैंने गैस बंद कर दिया है। और इसे अब हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे और रूम टेम्परेचर में इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। और जब 10 से 15 मिनट हो जाएगा रूम टेम्परेचर में रखे हुए, तो इसको हम फ्रिज में रख देंगे लगभग 2 से 3 घंटे के लिए। अगर आपके पास में टाइम है तो 3 घंटे के लिए रख सकते हैं, नहीं है तो आप 1 से 1.5 घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो ये लगभग हमने 2 घंटे के लिए रखा था, अच्छे से ठंडा हो गया है। तो एक प्लेट लेंगे और केक टिन के ऊपर ऐसे करके रख देंगे और उसके बाद में हम केक टिन को पलट लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, देख रहे हैं ना, हमारा जो caramel custard pudding cake जो है एकदम बढ़िया बना हुआ है। मैं आपको एक बार काट के भी दिखा रही हूँ कि कैसा बना है, कितना सॉफ्ट है। तो ये देखिए, देख रहे हैं ना, वाह, बहुत ही सॉफ्ट बना हुआ है। ये काटने से ही पता चल जा रहा है कितना सॉफ्ट है, देख रहे हैं, वाह, बहुत ही बढ़िया बना हुआ है। ये देखिए, और इसका जो कलर है ना वो भी देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। मेरे को लग रहा था कि शायद ये ग्रीन हो जाएगा, पर ये ग्रीन नहीं हुआ, एकदम वाइट हुआ है। और ये देखिए, देख रहे हैं ना कितना सॉफ्ट हुआ है। जैसे ही मैंने दबा के इसको छोड़ दिया एकदम फूल गया, मतलब बिल्कुल भी नहीं दबा, दबाओ, दबाते से और छोड़ो उसको, छोड़ते से ही फूल जा रहा है। और ऊपर से एकदम क्रीमी क्रीमी लग रहा है। वाह, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। इसमें हम थोड़ा सा कैरमल डालते तो बहुत ही बढ़िया लगता खाने में, पर कोई नहीं, एकदम बढ़िया लग रहा है, मार्केट जैसा बना हुआ है। फ्रेंड्स, मैंने तो मार्केट का बोल दिया है, पर मुझे नहीं पता है कि मार्केट में ऐसा केक मिलता भी है या नहीं मिलता है, मेरे को नहीं पता है, मैंने बोल दिया है। पर अगर मिले तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।
और फ्रेंड्स, ये बहुत ही बढ़िया बना है, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, और एकदम सॉफ्ट बना हुआ है। मैं देख कर मुँह में पानी आ गया है। और ये ऊपर का जो टेक्सचर देख रहे हैं ना, कितना बढ़िया एकदम क्रीमी दिख रहा है। देखने में इतना बढ़िया है तो सोचिए खाने में कितना टेस्टी लगता होगा। कम खर्चे में, कम मेहनत में इतना बढ़िया caramel custard pudding cake बन के रेडी हो गया है। मन तो कर रहा है कि इसको खाया जाऊँ खाया जाऊँ, मेरा हाथ रुक ही नहीं रहा है। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार बनाइए मेरे तरीके से और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कैसा बना है। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप भी ट्राई कीजिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट्स करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, लाइक करना भी मत भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करना भी ना भूलिएगा, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप देख लीजिएगा। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।